Good morning everyone, welcome to Saraswati classes. आज हम करेंगे सेट नंबर थर्टी एट को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? ऑप्शन ए है दूरी की, ऑप्शन बी समय की, ऑप्शन सी आयु की या ऑप्शन डी प्रकाश की तीव्रता की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी दूरी की। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। Next question, question number second, parsec किसका मात्रक है? ऑप्शन ए दूरी का, ऑप्शन बी समय का, ऑप्शन सी प्रकाश की चमक का या ऑप्शन डी चुंबकीय बल का। पारसेक मात्रक है दूरी का। पारसेक का प्रयोग लंबी खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के संदर्भ में होता है। एक पारसेक बराबर 3.262 प्रकाश वर्ष होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नांकित ऊर्जा रूपांतरणों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? ऑप्शन ए है प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन बी प्रकाश से ताप ऊर्जा, ऑप्शन सी ताप से जैव रासायनिक ऊर्जा या ऑप्शन डी ऊष्मा से गतिज ऊर्जा। तो ऊर्जा रूपांतरणों में किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन नंबर ए। प्रकाश संश्लेषण एकमात्र ऐसी जैविक प्रक्रिया है जिसमें अत्यधिक मात्रा में सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिका में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? ऑप्शन ए है carbon dioxide, option B ammonia, option C sulphur dioxide और या ऑप्शन डी नियोन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी नियोन। नियोन गैस विसर्जन लैंपों एवं ट्यूबों तथा प्रतिदीप्ति बल्बों में भरी जाती है। Next question, question number five, एक कटा हुआ हीरा जगमगाहट के साथ क्यों चमकता है? ऑप्शन ए है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, ऑप्शन बी प्रकाश के अवशोषण के कारण, ऑप्शन सी कुछ स्वाभाविक गुण के कारण, ऑप्शन डी इसके आणविक संरचना के कारण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण एक कटा हुआ हीरा जगमगाहट के साथ चमकता है। ऑप्शन नंबर ए होगा सही आंसर। हीरे के चमकने का प्रमुख कारण उसका आंतरिक परावर्तन ही है, क्योंकि हीरे का अपवर्तनांक बहुत अधिक 2.42 होने के कारण इसका क्रांतिक कोण केवल 24 डिग्री का होता है। अतः जब विशेष रूप से काटे गए हीरे के अंदर प्रकाश पड़ता है तो हीरे के पृष्ठों पर बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है।
Next question, question number six है, जंतु विज्ञान किसका अध्ययन करता है? ऑप्शन ए है केवल जीवित जानवरों का, ऑप्शन बी केवल जीवित वनस्पति का, ऑप्शन सी जीवित व मृत जानवरों दोनों का, ऑप्शन डी है जीवित व मृत वनस्पति दोनों का। तो जंतु विज्ञान किसका अध्ययन करता है? जीवित व मृत जानवरों दोनों का। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। जंतु विज्ञान के अंतर्गत जीवित एवं मृत जानवरों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की एक प्रमुख शाखा है जिसके जनक अरस्तु माने जाते हैं। Next question, question number seven, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है phrenology, option B anthology, option C agrostology या ऑप्शन डी पेलिनोलॉजी। तो फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एंथोलॉजी। फूलों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहा जाता है। फ्रेनोलॉजी, फ्रेनोलॉजी होती है मस्तिष्क के विभिन्न भागों की क्रियाशीलता तथा विक्षिप्तता का अध्ययन। एग्रोस्टोलॉजी है घास से संबंधित अध्ययन और पेलिनोलॉजी है विभिन्न प्रकार के पराग कणों का अध्ययन। और एथोलॉजी कहा जाता है फूलों के अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? इक्थियोलॉजी, ऑप्शन बी है एंटोमोलॉजी, ऑप्शन सी है पैरासिटोलॉजी या ऑप्शन डी मेलेकोलॉजी। तो कीटों के अध्ययन को कहते हैं एंटोमोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी होगा सही आंसर। कीटों के अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाता है और इक्थियोलॉजी कहा जाता है मत्स्य की संरचना आदि के अध्ययन को। पैरासिटोलॉजी है परजीवी जीवों के अध्ययन से संबंधित और मेलेकोलॉजी है मोलास्का और इसके जो इनके सेल हैं उनके अध्ययन से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मेमथ किसके पूर्वज थे? ऑप्शन ए है कुत्ते के, ऑप्शन बी घोड़े के, या ऑप्शन सी ऊंट का, या ऑप्शन डी हाथी का। तो मेमथ जो है हाथी के पूर्वज थे। मेमथ प्रजाति वर्तमान समय में विलुप्त है, यह हाथी का पूर्वज माना जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत की विशाल वन्य बिल्लियों बिल्लियों में किसके बारे में कहा जाता है कि वह हाल ही में विलुप्त हो गई है? ऑप्शन ए है चीता, ऑप्शन बी तेंदुआ, ऑप्शन सी बाघ या ऑप्शन डी सिंह। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी चीता।
चीता वह अकेला पशु है जो भारत में विलुप्त घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायनासोर किस युग में रहे थे? ऑप्शन है ए है पेलियोजोइक युग में, ऑप्शन बी है सेनोजोइक युग में, ऑप्शन सी मेसोजोइक युग में या ऑप्शन डी प्लाइस्टोसीन युग में। तो डायनासोर किस युग में रहे थे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी मेसोजोइक युग में। डायनासोर विशालकाय सरीसृप थे जो कि मध्यजीवी या मेसोजोइक महाकाल में थे। उत्तरी महाद्वीपों के जुड़ने, गोंडवाना महाद्वीप के पृथक होने तथा पृथ्वी पर उल्कापिंडों के गिरने से डायनासोरों सहित लगभग छिहत्तर प्रतिशत जातियों की व्यापक विलुप्ति हो गई। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही आंसर, मेसोजोइक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? ऑप्शन ए है व्हेल मछली, ऑप्शन बी है अफ्रीकी हाथी, ऑप्शन सी दरियाई घोड़ा या ऑप्शन डी ध्रुवीय भालू। तो सबसे बड़ा स्तनपायी है व्हेल मछली यानी ऑप्शन नंबर ए होगा सही आंसर। ब्लू व्हेल पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा स्तनपायी जीव है। इसकी लंबाई 33 मीटर से भी अधिक तथा वजन 180 मीट्रिक टन से भी अधिक हो सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नीलगाय निम्नलिखित में से किस कुल में आती है? ऑप्शन ए है गाय, ऑप्शन बी बकरी, ऑप्शन सी भेड़ या ऑप्शन डी हिरण। तो नीलगाय किस श्रेणी में आएगी? ऑप्शन नंबर डी यानी हिरण के कुल में। नीलगाय भारत में पाए जाने वाले विशालतम मृग प्रजाति है। मृग उन जंतुओं को भी का, उन जंतुओं को कहा जाता है जिनमें स्थायी सींग होते हैं, अर्थात हिरणों के श्रृंगांबों के समान नीलगाय के सींग हर साल गिरकर नए सिरे से नहीं उगते। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? ऑप्शन ए है हिरण, ऑप्शन बी गिद्दड़, ऑप्शन सी जेबरा या ऑप्शन डी घोड़ा। तो इसका सही आंसर होगा गिद्दड़। गिद्दड़ एक ऐसा जंतु है जिसमें खुर नहीं पाए जाते। गिद्दड़ के खुर नहीं होते। गिद्दड़ भेड़िए या कुत्ते की जाति का एक जानवर है जो लोमड़ी से मिलता जुलता है। यह प्राय उजाड़ स्थान और जंगलों में रहता है। इसकी लंबाई सत्तर साठ से पिचहत्तर सेंटीमीटर होती है तथा वजन आठ से ग्यारह किलो होता है। इसके सूंघने की शक्ति प्रबल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक हैं? ऑप्शन ए है गायें, ऑप्शन बी मोर, ऑप्शन सी बाघ या ऑप्शन डी हरे पौधे। तो उत्पादक घटक होंगे ऑप्शन नंबर डी यानी हरे पौधे।
ऐसे जैविक घटक जो अपना भोजन स्वयं निर्माण कर सकते हैं उत्पादक कहलाते हैं। यह घटक सूर्य की ऊर्जा से ऊर्जा ग्रहण करके जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड जैसे अकार्बनिक पदार्थों से जटिल कार्बन मुक्त भोजन बना सकते हैं, जैसे कि हरे पौधे। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो यहीं समाप्त होती है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।